मोर मयारूक देश के रहवैया हो, जोहार। मन की बात मा एक घांव फेर आप सब्बो मन के स्वागत है। ऐसे त मन की बात हर महीना के आखिरी इतवार के होथे, फिर ये पैत एक हफ्ता पहली होवत है। आप सब्बो मन जानते छव, अवैया हफ्ता मैं अमेरिका में रहूं और उहां बहुत अकन दौड़ा भागी घलो रही, और यही पाए के मैं सोचे उहां जाए के पहली आप मन ले गोठ कर लऊं और एखर ले बढ़िया का होही। जनता जनार्दन के असीसा, आप मन के प्रेरणा, मोर ऊर्जा घलो बाढ़त रही। संगवारी हो, बहुत अकन लोगन मन कहिथे कि प्रधानमंत्री के रूप में मैं ये अच्छा काम करे हूं, वो बड़का काम करे हूं। मन की बात के कतको सुनैया मन अपन पाती में ढेर अकन प्रशंसा करथे। कोनो कहिथे कि ए करीस, कोनो कहिथे वो करीस, ये अच्छा करीस, ये ज्यादा अच्छा करीस, ये बढ़िया करीस। फिर मैं जब भारत के साधारण मनखे के प्रयास, उनखर मेहनत, उनखर इच्छा शक्ति ला देखता हूं, त खुदे अपन आप अभिभूत हो जाता हूं। बड़का ले बड़का लक्ष्य हो, कठिन ले कठिन चुनौती हो, भारत के लोगन मन के सामूहिक बल, सामूहिक शक्ति हर चुनौती के हल निकाल देथे। अभी हमन दो तीन दिन पाछू देखेन कि देश के पश्चिम छोर में कतका बड़का चक्रवात आए रहिस। तेज बुहावत हवा, तेज बरसा, चक्रवात बिपरजाय ह कच्छ में कतका कुछ तहस नहस कर दीस। फिर कच्छ के लोगन मन जिन हिम्मत और तैयारी संग अतका खतरनाक चक्रवात के सामना करीन, वो घलो ओतकेच अभूतपूर्व है। दो दिन बाद कच्छ के लोगन मन अपन नवा बछर माने आषाढ़ी बीज घलो मनैया है। ये घलो संजोग है कि आषाढ़ी बीज कच्छ में वर्षा की शुरुआत के चिन्हारी माने जाथे। मैं अतका बछर कच्छ आवत जावत रहे हूं, उहां के लोगन मन के सेवा बजाय के मोला सुभाग घलो मिले है और एखर बर कच्छ के लोगन मन के हौसला और उनखर जबर इच्छा के बारे में मैं बने असन जानता हूं। दो दशक पाछू के विनाशकारी भूकंप के बाद जेन कच्छ के बारे में कहे जात रहीस कि वो कभू उठ नहीं पाही, आज वही जिला देश के तेज विकसित होवत जिला में एक है। मोला विश्वास है चक्रवात बिपरजाय ह जिन तबाही मचाए है, ओखर ले घलो कच्छ के लोगन मन बहुते तेजी ले उबर जाही। संगवारी हो, प्राकृतिक आपदा मन ऊपर कोनो के जोर नहीं होवय। फिर पाछू बछर मन में भारत ह आपदा प्रबंधन के जिन ताकत विकसित करे है, वो आज एक ठन उदाहरण बनत हे। प्राकृतिक आपदा मन ले मुकाबला करे के एक बड़का तरीका है प्रकृति के संरक्षण। आजकल मानसून के बखत में ये दिशा में हमार जिम्मेवारी अउ बाढ़ जाथे। यही पाए के आज देश कैच the rain जैसे अभियान के माध्यम ले सामूहिक प्रयास करत हे। पाछू महीना मन की बात में हमन जल संरक्षण ले जुड़े स्टार्टअप मन के चर्चा करे रहेन। ये पइत घलो मोला पाती लिख के कईयों ऐसने लोगन मन के बारे में बताए गे हे जेन पानी के एक एक बूंद बचाए खातिर जी जान ले लगे हैं। ऐसने एक साथी हैं यूपी के बांदा जिला के तुलसीराम यादव जी। तुलसीराम यादव जी लुकतरा ग्राम पंचायत के प्रधान हैं। आप मन घलो जानत हव कि बांदा और बुंदेलखंड क्षेत्र में पानी ल लेके कतका कठिनाई रहे है। ये चुनौती ले पार पाए खातिर तुलसीराम जी ह गांव के लोगन मन ला साथ लेके इलाका में 40 ले ज्यादा तरिया बनवाए है। तुलसीराम जी ह अपन मुहिम के आधार बनाए हैं खेत के पानी खेत में, गांव के पानी गांव में। आज उनखर मेहनत के नतीजा है कि उनखर गांव में भूजल स्तर सुधरत है। ऐसने यूपी के हापुड़ जिला में लोगन मन मिल के एक विलुप्त नदी ला फिर जियाए हैं। यहाँ बने बखत पाछू नीम नाव के एक ठन नदिया होवत रहिस। बखत के संग वो लुप्त हो गईस। फिर स्थानीय स्मृति और जन कथा मन मा ओला हमेशा सुरता करे जात रहिस। आखिर मा लोगन मन ह अपन ये प्राकृतिक धरोहर ला फिर सजीव करे के ठान लेन। लोगन मन के सामूहिक प्रयास ले अब नीम नदी फिर जीवंत होए लगे है। नदी के उद्गम स्थल ला अमृत सरोवर के रूप में घलो विकसित करे जात है। संगवारी हो, ये नदिया, नहर, तरिया ये खाली जल सोता नहीं है, भलुक एमे जिंदगी के रंग और भावना घलो जुड़े होथे। ऐसने एक दृश्य अभी कुछ दिन पाछू महाराष्ट्र में देखे ला मिलिस। ये क्षेत्र ज्यादातर सूखा के चपेट में रहत रहिस। 5 दशक के अगोरा के बाद यहाँ नीलवंडे बांध के नहर के काम अब पूरा हुआ थे। कुछ दिन पाछू जांच के दौरान नहर में पानी छोड़े गे रहिस। ये बखत के जिन तस्वीर आइस वो सिरतोन में भावुक करे वाला रहिस। गांव के लोगन मन ऐसे झूमत रहिन जैसे होली देवारी के तिहार हो। संगवारी हो, जब प्रबंधन के बात हुआ थे तब मैं आज छत्रपति शिवाजी महाराज के सुरता घलो करहूं। छत्रपति शिवाजी महाराज के वीरता के संगे संग उनखर प्रशासन और उनखर प्रबंध कौशल ले घलो बहुत कुछ सीखे ला मिलथे।
विशेषकर जल प्रबंधन और नौसेना ला लेके छत्रपति शिवाजी महाराज ह जेन काम करिन वो आज घलो भारतीय इतिहास के गौरव बढ़ाथे। उनखर बनाए जल दुर्ग अतका शताब्दी बाद घलो समुद्र के बीच में आज घलो शान ले खड़े हे। ये महीना के शुरुआते में छत्रपति शिवाजी महाराज के राज्याभिषेक के 350 बछर पूरे हे। ये मौका ला एक बड़े परब के रूप में मनाए जात हे। ये दौरान महाराष्ट्र के रायगढ़ किला में एखर ले जुड़े भव्य कार्यक्रम के आयोजन करे गईस। मोला सुरता है कईयों बछर पाछू 2014 में मोला रायगढ़ जाए के वो पबरित भुइया ला नमन करे के सौभाग्य मिले रहिस। ये हम सब्बो मन के कर्तव्य है कि ये मौका में हम छत्रपति शिवाजी महाराज के प्रबंध कौशल ला जानन, ओखर ले सीखन, एखर ले हमर भीतरी हमर विरासत ऊपर गरब के बोध घलो जागही और भविष्य खातिर कर्तव्य के प्रेरणा घलो मिलही। मोर मयारूक देश के रहवैया हो, आप मन रामायण के वो नानू गिलहरी के बारे में जरूर सुने होहू जेन राम सेतु बनाए में सहायता करेला आघू आए रहिस। कहे के मतलब ये कि जब नियत साफ होथे, प्रयास में ईमानदारी होथे, त फिर कोनो लक्ष्य कठिन नहीं रहे। भारत घलो आज यही नेक नियत ले एक बहुते बड़का चुनौती के मुकाबला करत है। ये चुनौती है टीबी के, जेला क्षय रोग घलो कहे जाथे। भारत ह संकल्प करे है कि 2025 तक टीबी मुक्त भारत बनाए के लक्ष्य बहुते बड़का जरूर है। एक बखत रहिस जब टीबी के पता चले के बाद परिवार के लोगन मन दुरिहा हो जात रहिन। फिर ये आज के बखत है जब टीबी के मरीज ला परिवार के सदस्य बना के उनखर सहायता करे जात है। ये क्षय रोग ला जड़ ले खत्म करे खातिर निक्षय मित्र मन मोर्चा संभाले हैं। देश में बहुते बड़का संख्या में विभिन्न सामाजिक संस्था मन निक्षय मित्र बने हैं। गांव देहात में, पंचायत में हजारों लोगन मन खुदे आघू आके टीबी मरीज मन ला गोद लिए हैं। कतको लइका मन हैं जेन मन टीबी मरीज के मदद खातिर आघू आए हैं। ये जन भागीदारी ये अभियान के सबले बड़का ताकत है। यही भागीदारी के परसादे आज देश में 10 लाख ले ज्यादा टीबी मरीज मन ला गोद लिए जा चुके हैं और ये पुण्य के काम करे हैं करीबन पचासी हजार निक्षय मित्र मन।
मोला खुशी है कि देश के कईयों सरपंच मन, ग्राम प्रधान मन घलो ये बीड़ा उठा लिए हैं कि वो मन अपन गांव में टीबी ला समाप्त करके रही। नैनीताल के एक गांव के निक्षय मित्र श्रीमान दीकर सिंह मेवाड़ी जी ह टीबी के छह मरीज मन ला गोद लिए हैं। ऐसने किन्नौर के एक ग्राम पंचायत के प्रधान निक्षय मित्र श्रीमान ज्ञान सिंह जी घलो अपन ब्लॉक में टीबी मरीज मन ला हर जरूरी सहायता उपलब्ध कराए में जुटे हैं। भारत ला टीबी मुक्त बनाए के मुहिम में हमर लइका और युवा संगवारी घलो पाछू नहीं है। हिमाचल प्रदेश के ऊना के सात बछर के बेटी नलिनी सिंह की कमाल देखो। बिटिया नलिनी अपन जेब खर्चा ले टीबी मरीज मन के मदद करत हे। आप मन जानत हव कि लइका मन ला गुल्लक ले कतका मया होथे। फिर एमपी के कटनी जिला के तेरह बछर के मीनाक्षी और पश्चिम बंगाल के डायमंड हार्बर के ग्यारह बछर के बश्वर मुखर्जी दोनों कुछ अलगे लइका हैं। ये दोनों लइका मन अपन गुल्लक के पैसा घलो टीबी मुक्त भारत के अभियान में लगा दिए हैं। ये सब्बो उदाहरण भावुकता ले भरे होए के संगे संग बहुते प्रेरक घलो हैं। कम उम्र में बड़का सोच रखने वाला ये लइका मन के मैं हृदय ले प्रशंसा करत हूं। मोर मयारुक देश के रवैया हो, हम भारतवासी बन के स्वभाव होथे कि हम हरदम नवा विचार के स्वागत खातिर तैयार रहिथन। हम अपन जिनिस मन ले मया करथन और नवा जिनिस मन ला स्वीकार घलो करथन। एखरे एक ठन उदाहरण है जापान के तकनीक मियावाकी। अगर कोनो जगह के माटी उपजाऊ नहीं है तब मियावाकी तकनीक वो क्षेत्र ला फेर हरियाए के एक बहुते अच्छा तरीका होथे। मियावाकी जंगल तेजी ले फैलथे और दो तीन दशक में जैव विविधता के केंद्र बन जाथे। अब एखर प्रसार बहुते तेजी ले भारत में घलो आने आने हिस्सा में होवत हे। हमार यहाँ केरला के एक शिक्षक श्रीमान राफी रामनाथ जी ह ये तकनीक ले एक क्षेत्र के तस्वीर बदल देन। असल में रामनाथ जी अपन विद्यार्थी मन ला प्रकृति और पर्यावरण के बारे में गहिर ले समझाना चाहत रहिन। एखर बर वो मन एक ठन हर्बल गार्डन बना डालिन। उनखर ये बगीचा अब जैव विविधता क्षेत्र बन चुके हैं। उनखर ये सफलता ह वो मन ला औ प्रेरणा देस। ओखर बाद राफी जी ह मियावाकी तकनीक ले एक मिनी फॉरेस्ट माने नानुक जंगल अउ ओला नाव देइस विद्यावनम। अब अतका सुंदर नाव त एक शिक्षके रख सकत हे, विद्यावनम। रामनाथ जी के ये विद्यावनम म नानुक जगह म 115 किस्म के 450 ले ज्यादा पेड़ लगाए गे हे। उनखर विद्यार्थी मन घलो एखर रख रखाव म उनखर हाथ बटाथें। ये सुंदर जगह ला देखे बर तीर तखार के स्कूली लइका, आम नागरिक बने अकन भीड़ उमड़थे। मियावाकी जंगल ला कोनो भी जगह, यहाँ तक कि शहर म घलो सुभित्ता ले घलो उगाए जा सकत हे। कुछे बखत पाछू मैं गुजरात म केवड़िया एकता नगर म मियावाकी जंगल के उद्घाटन करे रहेंव। कच्छ म घलो 2001 के भूकंप म मारे गे लोगन मन के सुरता म मियावाकी पद्धति ले स्मृति वन बनाए गे हे। कच्छ जैसे जगह म एखर सफलता ये बताथे कि कठिन ले कठिन प्राकृतिक परिवेश म घलो ये तकनीक कतका प्रभावी हे। इही रकम अंबाजी और पावागढ़ म घलो मियावाकी पद्धति ले पौधा लगाए गे हे। मोला पता चले हे कि लखनऊ के अलीगंज म घलो एक मियावाकी उद्यान तैयार किए जात हे। पाछू चार बछर म मुंबई और ओखर तीर तखार के क्षेत्र म ऐसने साठ ले ज्यादा जंगल ऊपर काम करे गे हे। अब तो ये तकनीक जम्मो दुनिया म पसंद करे जात हे। सिंगापुर, पेरिस, ऑस्ट्रेलिया, मलेशिया जैसे कतकोच देश मन म एखर बड़ा पैमाना म उपयोग होवत हे। मैं देशवासी मन ले, खासकर शहर के रहवैया लोगन मन ले आग्रह करहूं कि वो मन मियावाकी पद्धति के बारे म खचित जाने के प्रयास करें। एखर माध्यम ले आप मन अपन भुइयां और प्रकृति ला हरा भरा और स्वच्छ बनाए म अमूल्य योगदान दे सकत हव। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, आजकल हमर देश म जम्मू कश्मीर के खूबे चर्चा होवत हे। कभू बाढ़त पर्यटन के कारण त कभू जी ट्वेंटी के शानदार आयोजन के कारण। कुछे बखत पाछू मैं हा Mann Ki Baat म आप मन ल बताए रहे कि कैसे कश्मीर के नादरू देश के बाहिर घलो पसंद करे जात हे। अब जम्मू कश्मीर के बारामूला जिला के लोगन मन हा एक कमाल कर दिखाए हैं।
बारामूला म खेती बाड़ी त बने बखत ले होवत हे, फिर इहां दूध के कमी रहत रहिस। बारामूला के लोगन मन ये चुनौती ला एक अवसर के रूप म लेन। इहां बड़का संख्या म लोगन मन डेयरी के काम चालू करिन। ये काम म सबले आघू इहां के माई लोगिन मन आइन, जैसे कि एक बहिनी है इशरत नबी। इशरत एक स्नातक हैं और वो मन मीर सिस्टर्स डेयरी फार्म शुरू करे हैं। उनकर डेयरी फार्म ले रोजीना करीबन 150 लीटर दूध के बिक्री होवत है। ऐसने सोपोर के एक संगवारी हैं वसीम अनायत। वसीम करा दो दर्जन ले ज्यादा पशु हैं और वो मन रोजीना 200 लीटर ले ज्यादा दूध बेचथे। एक और युवा आबिद हुसैन घलो डेयरी के काम करत हैं। उनकर काम घलो खूबे आगू बढ़त है। ऐसने लोगन मन के मेहनत के चलत आज बारामूला में रोजीना साढ़े पांच लाख लीटर दूध के उत्पादन होवत है। जम्मू बारामूला एक नवा श्वेत क्रांति के चिन्हारी बनत है। पाछू ढाई तीन बछर में यहाँ पांच सौ ले ज्यादा डेयरी इकाई लगे हैं। बारामूला के डेयरी उद्योग ये बात के गवाह हैं कि हमारे देश के हर हिस्सा कतका संभावना ले भरे हुए हैं। कोनो क्षेत्र के लोगन मन के सामूहिक इच्छा शक्ति कोनो भी लक्ष्य पाके दिखा सकत है। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, यही महीना खेल जगत ले भारत खातिर कईयों बड़का खुशखबरी आए है। भारत के टीम हा पहली घांव महिला कनिष्ठ एशिया कप जीत के तिरंगा के शान बढ़ाए हैं। यही महीना हमर पुरुष हॉकी टीम हा घलो कनिष्ठ एशिया कप जीते है। एखर संगे संग हम ये प्रतियोगिता के इतिहास में सबले ज्यादा जीत दर्ज करने वाला टीम घलो बन गए हन। कनिष्ठ शूटिंग विश्व कप एमे घलो हमर कनिष्ठ दल हा कमाल करे है। भारतीय टीम हा ये प्रतियोगिता में प्रथम स्थान प्राप्त करे है। ये प्रतियोगिता में कुल जतका स्वर्ण पदक रहीस ओमा ले 20% अकेला भारत के खाता में आए है। यही जून में एशियन अंडर 20 एथलेटिक्स प्रतियोगिता घलो होइस। एमे भारत पदक तालिका में 45 देश में प्रथम तीन में रहिस। संगवारी हो, पहली एक बखत रहिस जब हमन ल अंतर्राष्ट्रीय आयोजन मन के बारे में पता तो चलत रहिस, फिर ओमे अक्सर भारत के कहूं कोनो नाव नहीं होवत रहिस। फिर आज मैं खाली पाछू कुछ हफ्ता के सफलता के उल्लेख करत हूं, तभो सूची अतका लंबा होवत जात है। यही हमर युवा मन के असली ताकत है।
ऐसने कतकोन खेल और प्रतियोगिता है जिहां आज भारत पहली घांव अपन उपस्थिति दर्ज करावत है। जैसे कि लंबी कूद में श्री शंकर मुरली हा पेरिस डायमंड लीग जैसे प्रतिष्ठित आयोजन में देश ला कांस्य पदक दिलवाए है। ये प्रतियोगिता में भारत के ये पहली पदक है। ऐसने एक सफलता हमर अंडर 17 महिला कुश्ती टीम हा किर्गिस्तान में घलो दर्ज करे है। मैं देश के वो सब्बो एथलीट, उनखर पालक और प्रशिक्षक सब्बो मन ला उनखर प्रयास खातिर गाड़ा गाड़ा बधाई देवत हूं। संगवारी हो, अंतर्राष्ट्रीय आयोजन मन मा देश के ये सफलता पाछू राष्ट्रीय स्तर में हमर खिलाड़ी मन के जबर मेहनत होथे। आज देश के आने आने राज्य में एक नवा उत्साह के संग खेल मन के आयोजन होथे। एखर ले खिलाड़ी मन ला खेले के, जीते के और हार ले सीखे के मौका मिलथे। जैसे अभी उत्तर प्रदेश में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी खेल के आयोजन होइस, एमे युवा मन में खूबे उत्साह और जोश देखे ला मिलिस। ये खेल मन में हमर युवा मन 11 कीर्तिमान तोड़े हैं। ये खेल मन में पंजाब विश्वविद्यालय, अमृतसर के गुरु नानक देव विश्वविद्यालय और कर्नाटका के जैन विश्वविद्यालय पदक तालिका में पहली तीन स्थान में रहे हैं। संगवारी हो, ऐसन प्रतियोगिता मन के एक बड़का पहलू ये घलो होथे कि एखर ले युवा खिलाड़ी मन के कईयों प्रेरणादायक कहानी घलो आघू आथे। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी खेल में नौकायन स्पर्धा में असम के कॉटन यूनिवर्सिटी के अन्यतम राजकुमार ऐसने पहली दिव्यांग खिलाड़ी बनिस जेन एमे हिस्सा लेस। बरकतुल्लाह विश्वविद्यालय के निधि पवैया घुटना के गंभीर चोट के बावजूद गोला फेंक में स्वर्ण पदक जीते में सफल होइस। सावित्रीबाई फूले पुणे विश्वविद्यालय के शुभम भंडारे ला टखना के चोट के चलत पाछू बछर बंगलुरु में निराशा हाथ लगे रहिस। फिर ये पैत वो मन बाधा दौड़ में स्वर्ण पदक विजेता बने हैं। बर्धमान विश्वविद्यालय के सरस्वती कुंडू अपन कबड्डी टीम के कप्तान हैं। वो मन कईयों मुश्किल ला पार करत यहां तक पहुंचे हैं। सुंदर प्रदर्शन करैया बहुतक एथलीट मन ला टॉप्स स्कीम ले घलो बहुत सहायता मिलत है। हमर खिलाड़ी मन जतका खेलही ओतके।
केच खिलही। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, 21 जून घलो अब आइच गे। ये पइत घलो दुनिया के कोना कोना मा लोगन मन अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के उत्सुकता ले अगोरा करत हें। ये बछर योग दिवस के थीम है योग फॉर वसुधैव कुटुंबकम, माने एक विश्व एक परिवार के रूप में सब्बो के कल्याण खातिर योग। ये योग के वो भावना ला व्यक्त करथे जेन सब्बो ला जोड़ने वाला और साथ लेके चलने वाला है। हर बारी कस ये पैत घलो देश के कोना कोना मा योग ले जुड़े कार्यक्रम आयोजित करे जाही। संगवारी हो, ये पैत मोला न्यूयॉर्क के संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय यूएन मा होवैया योग दिवस कार्यक्रम में सम्मिलित होए के मौका मिलही। मैं देखत हूं कि सोशल मीडिया में घलो योग दिवस ल लेके गजब के उछाह दिखत हे। संगवारी हो, मोर आप सब्बो मन ले आग्रह है कि आप मन योग ला अपन जिंदगी मा खचित अपनावव, एला अपन दिनचर्या के हिस्सा बनावव। अगर अभी तक आप मन योग ले नहीं जुड़े हव त अवैया 21 जून ये संकल्प बर बहुत सुंदर मौका है। योग माता वैसने ज्यादा तामझाम के जरूरत नहीं होवय। देखो, जब आप मन योग ले जुड़ जाहू त आप मन के जिंदगी मा कतका बड़का परिवर्तन आही। मोर मयारुक देश के रवैया हो, परो दिन माने 20 जून के ऐतिहासिक रथ यात्रा के दिन है। रथ यात्रा के जम्मो दुनिया मा एक विशेष पहचान है। देश के आने आने राज्य मन मा बहुते धूमधाम ले भगवान जगन्नाथ के रथ यात्रा निकाले जाथे। ओडिशा के पुरी में होए वाला रथ यात्रा त अपन आप में अद्भुत होथे। जब मैं गुजरात में रहे हूं तब मोला अहमदाबाद में होवैया विशाल रथ यात्रा में सम्मिलित होए के मौका मिलत रहिस। ये रथ यात्रा मनमा जेन रकम देश भर के हर समाज हर वर्ग के लोगन मन उमड़थे, वो अपन आप में बहुते अनुकरणीय है। ये आस्था के संग एक भारत श्रेष्ठ भारत के घलो परछाई होथे। ये पावन पुनीत अवसर में आप सब्बो मन ला मोर कोती ले गाड़ा गाड़ा शुभकामना। मोर कामना है भगवान जगन्नाथ सब्बो देशवासी मन ला अच्छा स्वास्थ्य और सुख समृद्धि के आशीषा प्रदान करें। संगवारी हो, भारतीय परंपरा और संस्कृति ले जुड़े उत्सव के चर्चा करत मैं देश के राजभवन मन में होए दिलचस्प आयोजन के घलो खचित उल्लेख करहूं। अब देश में राजभवन के चिन्हारी सामाजिक और विकास कार्य ले होए लगे है। आज हमर राजभवन टीबी मुक्त भारत अभियान के, प्राकृतिक खेती ले जुड़े अभियान के ध्वजवाहक बनत हे। बीते बखत म गुजरात हो, गोवा हो, तेलंगाना हो, महाराष्ट्र हो, सिक्किम हो, इनखर स्थापना दिवस ला आने आने राजभवन ह जेन उत्साह के संग उत्सव के रूप में मनाए हैं, वो अपन आप में एक उदाहरण है। ये सुंदर पहल है जेन एक भारत श्रेष्ठ भारत के भावना ला सशक्त बनाथे। संगवारी हो, भारत लोकतंत्र के जननी है, मदर ऑफ डेमोक्रेसी है। हम अपन लोकतांत्रिक आदर्श मन ला सबले ऊपर मानथन, अपन संविधान ला सबले ऊपर मानथन। यही पाए के हम 25 जून ला घलो कभू भुला नहीं सकन। यही वो दिन है जब देश में आपातकाल थोपे गे रहिस। ये भारत के इतिहास के करिया दौर रहिस। लाखों लोगन मन आपातकाल के पूरा ताकत ले विरोध करे रहिन। लोकतंत्र के समर्थक मन ऊपर वो दौरान अतका अत्याचार करे गईस, अतका यातना दे गईस कि आज घलो मन सिहर उठथे। ये अत्याचार में पुलिस और प्रशासन द्वारा दे सजा मन ऊपर बहुत तक पुस्तक लिखे गे हे। मोला घलो संघर्ष में गुजरात नाव ले एक ठन किताब लिखे के वो बखत मौका मिले रहिस। कुछ दिन पाछू आपातकाल ऊपर लिखाए एक ठन अउ किताब मोर आगू आइस, जेखर शीर्षक है torture of political prisoners in India. आपातकाल के दौरान छपे ये पुस्तक में वर्णन करे गे हे कि कैसे वो बखत के सरकार लोकतंत्र के रखवाला मन ले क्रूरतम व्यवहार करत रहिस। ये किताब में ढेरन प्रकरण मन के अध्ययन है, बहुत अकन चित्र है। मैं चाहूं कि आज जब हम आजादी के अमृत महोत्सव मनावत हन, त देश के आजादी ला खतरा में डालने वाला ऐसन अपराध के घलो खचित अवलोकन करन। एखर ले आज के युवा पीढ़ी ला लोकतंत्र के मायना और ओखर महत्तम समझे मा औ ज्यादा सुभित्ता होही। मोर मयारुक देश के रवैया हो, मन की बात रंग बिरंगा मोती ले सजे एक सुंदर माला है, जेकर हर मोती अपन आप में अनूठा और अनमोल है। ये कार्यक्रम के हर कड़ी बहुते जीवंत होथे। हमन ला सामूहिकता के भावना के संग समाज के प्रति कर्तव्य भाव और सेवा भाव ले भरथे। यहाँ वो विषय मन मा खुल के चर्चा होथे, जेकर बारे मा हमन ला आमतौर मा कमे पढ़े सुने ला मिलथे। हम अक्सर देखथन कि मन की बात मा कोनो विषय के उल्लेख होए के बाद कैसे बहुत अकन देशवासी मन ला नवा प्रेरणा मिलिस। हालेच मा मोला देश के प्रसिद्ध भारतीय शास्त्रीय नृत्यांगना आनंदा शंकर जयंत के एक ठन पाती मिलिस। अपन पाती म वो मन Mann Ki Baat के वो कड़ी के बारे में लिखे हैं जेमे हमन कथा वाचन के बारे में चर्चा करे रहेन। वो कार्यक्रम में हमन ये क्षेत्र ले जुड़े लोगन मन के प्रतिभा ल चिन्हे रहेन। Mann Ki Baat के वो कार्यक्रम ले प्रेरित होके आनंदा शंकर जयंत ह कुट्टी कहानी तैयार करे हैं। ये लइका मन खातिर आने आने भाखा के कहानी मन के एक सुंदर संग्रह है। ये प्रयास ए खातिर घलो बहुते अच्छा है, काहे कि एखर ले हमर लइका मन के अपन संस्कृति ले लगाव गहिर होथे। वो मन ये कहानी मन के कुछ रुचिकर वीडियो अपन यूट्यूब चैनल में घलो अपलोड करे हैं। मैं हा आनंदा शंकर जयंत के ये प्रयास के विशेष रूप में ये खातिर चर्चा करें काहे कि ये देख के मोला बहुते अच्छा लगिस कि कैसे देशवासी मन के अच्छा काम आने मन ला घलो प्रेरित करत हे। एखर ले सीख के वो मन घलो अपन हुनर ले देश और समाज खातिर कुछ अच्छा करे के प्रयास करत हैं। यही त हमर भारतवासी मन के वो समेकित शक्ति है जिन देश के प्रगति में नवा शक्ति भरत है। मोर मयारुक देश के रवैया हो, ये पईत Mann Ki Baat में मोर संग अतकेच। अवैया पारी नवा विषय संग आप मन ले फेर भेंट होही। बरसा के बखत हे, यही पाए के अपन स्वास्थ्य के खूबे ध्यान रखाओ, संतुलित खावाओ और स्वस्थ रहो। हाँ, योगा खचित कराओ। अब कईयों स्कूल मन में गर्मी के छुट्टी घलो खत्म होवैया है। मैं लइका मन ला बोलहूं कि होमवर्क आखिरी दिन खातिर लंबित झन रखाओ, काम खत्म कराओ और निश्चिंत रहो। गाड़ा गाड़ा धन्यवाद।